हेलो फ्रेंड्स, मैं भावना शर्मा आप सभी को नमस्कार करती हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लाइंस के रिलेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, लाइंस के बारे में और टाइप्स ऑफ लाइंस के बारे में हमने पहले वीडियो में डिस्कस कर लिया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और टाइप्स ऑफ लाइन समझना चाहते हैं तो मेरी वीडियो ज़रूर देखें। दोस्तों, लाइन क्या होती है? बहुत सारे पॉइंटों को मिलाने से लाइन बनती है और horizontal line, straight line, curved line, vertical line, slanting line, standing line के बारे में हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया है। आज हम देखेंगे दोस्तों कि हमारे पास टॉपिक है Relation between Lines. कौन कौन सा रिलेशन होता है लाइनों के बीच में? Intersecting Lines होती हैं हमारे पास, Parellel Lines होती हैं, Perpendicular Lines होती हैं। इन तीन टाइप की लाइन के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले है हमारे पास Intersecting Lines. इनको हम हिंदी में प्रतिच्छेदी रेखाएं कहते हैं। Intersecting Lines are the lines that meet और cross at a common point. ऐसी लाइंस जो एक ही पॉइंट पर कट करती हैं, उन दो लाइनों को हम Intersecting Lines कहते हैं। यहाँ हमारे पास ये लाइन एल है, ये लाइन एम है। लाइन एल लाइन एम को ओ पॉइंट पर कट करती है, तो इन लाइनों को हम क्या कहेंगे? Intersecting Lines. ये लाइन दोस्तों कहीं से भी कट कर सकती हैं, जैसे हमारे पास एक ये लाइन है, एक ये लाइन है, ये दो लाइन आपस में कट कर रही हैं, इनको भी हम क्या बोलेंगे? Intersecting Lines. ऐसे भी ये लाइन कट कर सकती हैं, जैसे ऐसे, तो इनको हम क्या बोलेंगे? Intersecting Lines. तो दोस्तों, Intersecting Lines ऐसी लाइन होती हैं जो एक पॉइंट पर कट करती हैं। ऐसी दो लाइनें जो एक पॉइंट पर कट करती हैं उनको हम Intersecting Lines बोलते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों Perpendicular Lines. Perpendicular Lines को हम लंबवत रेखाएं कहते हैं। Perpendicular Lines are intersecting lines that form four right angles. Perpendicular Lines ऐसी Intersecting Lines को बोलते हैं जो जहां कट करती हैं वहां पर राइट एंगल बनाती हैं। यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल, राइट एंगल हम 90 डिग्री के एंगल को बोलते हैं। यहाँ भी और यहाँ भी, चारों ये हमारे पास क्या हैं? 90 डिग्री के एंगल हैं। तो ऐसी ये हमारे पास ए बी एक लाइन है, ये हमारे पास ए वन ए टू एक लाइन है। ये लाइन इस लाइन को राइट एंगल बनाते हुए कट करती है। ये चारों हमारे पास राइट एंगल हैं, तो इन लाइनों को हम क्या बोलेंगे? Perpendicular Lines. इसको हम ऐसे लिखते हैं, ए बी Perpendicular है A one A two point, A one A two line के ऊपर। ऐसे ही हम दोस्तों, जैसे हमारे पास यहाँ सी डी एक लाइन है और इसके ऊपर हम ऐसे 90 डिग्री का एंगल बना दें और इसको बोल दें पी क्यू लाइन। तो दोस्तों ये जो पी क्यू लाइन है ये हमारे पास परपेंडिकुलर है सी डी लाइन के ऊपर। क्या बोलेंगे इसको? पी क्यू लाइन है जो वो परपेंडिकुलर है सी डी लाइन के ऊपर। ऐसे दोस्तों ये लाइन ऐसे भी हो सकती है जैसे ये हमारे पास ऐसे, ये लाइन है हमारे पास एल, ये लाइन है हमारे पास एम, तो इसको लिखेंगे एम लाइन है जो वो परपेंडिकुलर है एल लाइन के ऊपर। तो Perpendicular Lines ऐसी लाइन होती है जो एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन 90 डिग्री का एंगल बनाती है और इसको डिनोट ऐसे करते हैं एम परपेंडिकुलर ऑन एल, और 90 डिग्री के एंगल को हम राइट एंगल भी कहते हैं। आगे है दोस्तों हमारे पास Parallel Lines। Parallel Lines को हम समानांतर रेखाएं कहते हैं। Parallel Lines are line that are always same distance apart, never touch each other. ऐसी दो लाइंस जिनके बीच की डिस्टेंस हमेशा सेम रहती है, जो लाइन कभी भी टच नहीं करती हैं, उनको हम Parallel Lines बोलते हैं। जैसे हमारे पास ये लाइन एल है, ये पैरेलल है लाइन एम के। इसको हम कैसे लिखते हैं? एल लाइन पैरेलल है एम लाइन के। ये हमारे पास पी लाइन है, पैरेलल है क्यू लाइन के। पी लाइन है जो, पी लाइन है जो वो पैरेलल है क्यू लाइन के। तो दोस्तों ये लाइनें ऐसे भी हो सकती हैं, ऐसे स्लैंटिंग भी हो सकती हैं और ऐसे स्टैंडिंग लाइन भी हो सकती हैं। यहाँ हमारे पास लाइन एल है वो पैरेलल है लाइन एम के। इनके बीच की डिस्टेंस दोस्तों कभी भी कम या ज़्यादा नहीं होती, इनके बीच की डिस्टेंस हमेशा सेम रहती है। ऐसे इनके बीच की डिस्टेंस हमेशा क्या रहेगी? सेम रहेगी। इनको कितना ही हम बड़ा कर लें, जैसे इसकी लेंथ को कितना ही बढ़ा लें, ये कभी भी आपस में मीट नहीं होती। तो इन लाइनों को बोलते हैं हम Parallel Lines। तो दोस्तों आज हमने क्या सीखा? सबसे पहले हमने देखा कि जो हमारे पास Intersecting Line होती हैं। दोस्तों ये हमारे पास एक लाइन है और एक ये लाइन है, ये इस, इस टाइम एक दूसरे को कट करते हुए दिखाई नहीं दे रही हैं, लेकिन इनको भी हम Intersecting Line बोलेंगे। क्यों बोलेंगे दोस्तों? क्योंकि अगर हम इस लाइन को ऐसे बढ़ा देते हैं तो ये लाइन आपस में कट कर जाएंगी, तो इस टाइप की लाइन को भी हम Intersecting Line बोल लेंगे। उसके बाद जो एक लाइन के ऊपर दूसरे लाइन 90 डिग्री का एंगल बनाती है, इस टाइप की लाइन हम Perpendicular Line बोलते हैं। उसके बाद ये हमारे पास Parallel Lines है।
तो दोस्तों स्क्वायर है हमारे पास, स्क्वायर में यहाँ 90 डिग्री का एंगल होता है, तो ये लाइन कौन सी होती है, Perpendicular line. तो ऐसे ही दोस्तों हमारे पास इन लाइनों का यूज होता है, फिगर में भी करते हैं इनका यूज। तो दोस्तों हमारे पास जो वो समानांतर चतुर्भुज होता है उसमें भी ये आमने सामने की जो साइड होती हैं वो पैरेलल होती हैं। और हमारे पास रेक्टेंगल होता है उसमें भी दोनों साइडों पे 90 डिग्री का एंगल होता है, तो वो उसमें भी कौन सी Perpendicular Lines होती हैं। तो दोस्तों आज हमने Parellel Lines, Perpendicular Lines और Intersecting Lines के बारे में डिस्कस की। आशा करती हूँ कि आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको इस कंसेप्ट में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.